राजेंदर सिंग राहिलू, शायद नाम न सुना हो, क्योंकि ये रिकेट या फिल्मी हीरो नहीं है। बहुत ही गरीब परिवार में जन्मे राजिंदर सिंग रहिलू कभी अपने पैरों पर चल नहीं सके क्योंकि उन्हें बच्पन में महजार्थ महीने की उम्र में पोलियों हो गया था। लेकिन क्या आप सोच सकते हैं एक व्यक्ति जिसके पैर इतने कमजोर है कि वह जिन्दगी में अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो सका वह 185 किलोग्राम वजन उठा सकता है। 1973 को जन्मे राजिंदर को आठ महीने की उम्र में ही पोलियों हो गया था। उनका बच्पन गरीबी और विकलांकता से लड़ने में बीटा लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। राजिंदर अपनी मेहनत से पौवर लिफ्टिंग में काम्याब होते गए। सन 2004 में उन्होंने 56 किलोग्राम वर्ब में एथेंस पैराउलिंपिक खेलों में कांसे पदक जीता। उन्होंने 2008 और 2012 पैर उलिंपिक खेलों में पौवर लिफ्टिंग खेलों में भारत का प्रतिन दित्व किया। 2012 पैर उलिम्पिक खेलों में वे 175 किलोग्राम वजन उठाने में अपने तीनों प्रयासों में चूट गए लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी उन्होंने 2014 कॉमनवेल्थ खेलों में शानदार प्रदर्शन करके 185 किलोग्राम वजन उठाकर में रजक पदक अपने नाम किया और आजवे युवाओं के लिए प्रेमना स्त्रोथ है आज वे एक कोच के रूप में युवाओं अवसक्षम बच्चों को ट्रेनिंग देते हैं वे एक सच्चे हीरो है उनके जैसे लोग हमारे लिए हर रोज एक नई आशा की किरन लेकर आते हैं जो यह साबित करती है कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती